नमस्कार दोस्तों, मैं हूं क्रिएटिव satti से सत्ती। जैसा कि आप जानते हैं कि Google ने अपने Android remote की अपडेट भेज दी है। अपडेट के बाद उसमें कुछ न्यू फीचर्स ऐड किए गए हैं, जैसे कि वॉइस असिस्टेंट और टच पैड का। अगर आप यूज़ करते हैं एक एंड्रॉयड टीवी या फिर एंड्रॉयड बॉक्स तो ये वीडियो आपके लिए है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Google के Android remote के बारे में। तो हम कुछ लोग उसे इंस्टॉल कर चुके हैं लेकिन उन्हें पता नहीं उसे कैसे कनेक्ट करना है। अपनी रिमोट को इंस्टॉल करने के लिए आपको ये करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में अपना Google Play Store खोलना है और वहाँ पर आपको अपडेट करना है अपने Google Play Movies and TV को। मैं ऑलरेडी अपडेट कर चुका हूँ, इसलिए मेरे पास ओपन का नोटिफिकेशन आ रहा है। अगर आपने अपडेट नहीं किया होगा, यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आएगा, आप उसे अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आपको कुछ अपने क्विक सेटिंग में ऐसा रिमोट का एक आइकन दिखाई देगा। मैं ऑलरेडी इसे ऐड कर चुका हूँ। अगर आपको ना दिखाई दे तो एडिट के ऑप्शन में जाके आपको सबसे नीचे नोटिफिकेशन दिखाई देगा। इसे देखिए, मैं रीसेट करूँगा तो इस तरह का आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपने इसे यहाँ से मूव करके ऊपर क्विक सेटिंग में ऐड कर लेना है, जैसे कि मैंने कर लिया है। इसको ऐड करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको अपने टीवी में दो एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है जो कि आपको अपने Play Store से सर्च मारनी है। देखिए, पहली बार खोलने पे कुछ इस तरह के आपसे नोटिफिकेशन और मांग अला मांगेगा, आपको इसे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपके टीवी का यहाँ पे नाम शो कर दिया जाएगा। मैं ऑलरेडी टीवी में अदर एप्लीकेशन इंस्टॉल कर चुका हूँ, इसलिए मेरा रिमोट का जो नाम है वो दिखाई दे रहा है। आपको अपने टीवी के Play Store में जाना है और जाने के बाद आपको वहाँ पे दो एप्लीकेशन सर्च मारनी है। पहली एप्लीकेशन है Google Android Remote Services. अगर आपको वो एप्लीकेशन वहाँ पे ना मिले तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मेरा टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। मोबाइल फ़ोन से आप अपने टीवी को बहुत ईजिली सेंड कर सकते हैं। आपको करना कुछ नहीं है, अपने मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है सेंड फाइल टू टीवी। मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने अपने मोबाइल फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखी है एप्लीकेशन और सेम एप्लीकेशन आपको अपने टीवी में इंस्टॉल करनी है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मेरे मोबाइल फ़ोन में ये सेंड फाइल टू टीवी का ऑप्शन आ गया है और सेम एप्लीकेशन आपको अपने टीवी में इंस्टॉल करनी है। आपको करना कुछ नहीं है, मोबाइल फ़ोन में अपने APK download मारनी है और उसके बाद अपने मोबाइल फ़ोन से सेंड फाइल टू टीवी पे क्लिक करना है उस APK को ऐड करके, और यहाँ पर आपको सेंड का ऑप्शन आएगा और आपको अपने टीवी में same application send file to TV को ओपन करनी है और रिसीव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिसीव पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेंड करेंगे, वो दोनों APK आपके टीवी में आ जाएंगी। टीवी के डाउनलोड फोल्डर में आपको दोनों एप्लीकेशंस दिखाई देंगी, दोनों APK दिखाई देंगी।
देखिए, कुछ इस तरह की एप्लीकेशन है। इन दोनों के लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। चाहे तो आप मेरा टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने टीवी के डाउनलोड फोल्डर में जाना है। तो आपको देखिए इस तरह की कुछ एप्लीकेशन पहला है, देखिए remote services, Android remote services, इसको आपने अपने टीवी में इंस्टॉल करना है। और दूसरा है Google कीपैड। ये दोनों एप्लीकेशनों के लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। ये इंस्टॉल करने के बाद जो कुछ आपसे आपने अपने टीवी में डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड कीबोर्ड इंस्टॉल कर देना है डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड में, और उसे सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में से रिमोट को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको अपने टीवी का नाम दिखाई देगा, जैसा कि मेरे एम आई बॉक्स का दिखाई दे रहा है। आपको उसके बाद उस एम आई बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपके टीवी के ऊपर आपको एक कोड शो करेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे टीवी पे एक कोड शो कर रहा है। कोड शो करने के बाद आपको ये कोड इसमें आ, जो है वो पुट कर देना है। जैसे आप इसमें पुट करेंगे, आपका टीवी इस एंड्रॉयड रिमोट से कनेक्टेड हो जाएगा। और उसके बाद आपके पास रिमोट हो या ना हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बिल्कुल आपके रिमोट की तरह ही काम करता है। और सबसे बढ़िया बात है कि इसमें इस बार Google असिस्टेंट भी दे रखा है वॉइस कंट्रोल के साथ। तो आप चाहें तो इसे वॉइस सर्च में क्लिक करके देखिए, इसमें टच पैड का ऑप्शन है, और चाहें तो आप इसे नॉर्मल रिमोट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ऊपर थ्री डॉट्स दे रखी हैं, उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इसे दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो बिल्कुल आपके रिमोट की तरह ही काम करेगा। अभी देखिए, इसमें मैं वॉइस असिस्टेंट को यूज़ करके दिखाता हूँ आपको। इस वॉइस असिस्टेंट पे क्लिक करने के बाद आप जैसे ही करेंगे, Google आपको अलाउ के लिए ऑप्शन मांगेगा, आपने अलाउ कर देना है। जैसे ही इसे अलाउ करेंगे, उसके बाद आप इसमें कुछ भी बोलेंगे, Google play some Hindi music for me. तो देखिए, आप देख सकते हैं पीछे हिंदी म्यूज़िक चल रहा है, आप देख लीजिए। कॉपीराइट की वजह से मैंने इसे म्यूट कर दिया है, लेकिन आप देख सकते हैं सर्च कर रहा है। अभी मैं आपको एक बार और करके दिखाता हूँ। Google play some Hindi music for me. देखिए, ये बिल्कुल ही वैसे काम करता है जैसे आपका नॉर्मल एंड्रॉयड टीवी का रिमोट काम करता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। यही सब चीज़ें हैं जो हम लोगों का मोटिवेशन बढ़ाती हैं। Thank you very much.